जय हिंद दोस्तों, welcome T9schools। दोस्तों बात करेंगे बिटकॉइन एनालिसिस के बारे में, बिटकॉइन से रिलेटेड कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में, और साथ ही दोस्तों बात करेंगे Bitcoin Graph के बारे में, एनालिसिस के बारे में। यहाँ पर आपको पता चलेगा कि बिटकॉइन का प्राइस यहाँ से किधर जाने वाला है, और इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कुछ प्रूफ के साथ बहुत बड़ा, जिसमें आपके पास एक बहुत ही बड़ी इनकम की प्रोबेबिलिटी बनती है। तो चलिए इन सभी के साथ यहाँ पर बात कर लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लें, और साथ ही उसके पास वाला बेल बटन भी प्रेस कर लें ताकि डेली बेस पर लेटेस्ट crypto currencies का अपडेट यहाँ पर हम आपको देते रहें। अब दोस्तों सबसे पहले तो बिटकॉइन एंड crypto currencies से रिलेटेड कुछ न्यूज अपडेट्स के बारे में बात करेंगे, उसके बाद बिटकॉइन के प्राइस के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, क्रिप्टो एक्सचेंज Binance जो कि नंबर वन एक्सचेंज है दुनिया की, to auction off da Vinci Van Gogh NFT. The State Hermitage Museum and Binance are launching an NFT auction featuring works for the some of the world most renowned artist. Binance NFT marketplace has today announced its partnership with the State Hermitage Museum that will see the platform auction of a digitalized collection of the world masterpieces from the museum main, main, main exhibition. तो दोस्तों आपको पता ही है इस बात का, तो आपको पता ही होगा कि ये जो ऑफ दा विंसी म्यूजियम है ये दुनिया का बहुत ही फेमस म्यूजियम है, और इसने Binance के साथ मिलकर एनएफटी में एक नया दोस्तों यहाँ पर रिवॉल्यूशन लाने की कोशिश की है। यहाँ पर ऑफ दा विंसी म्यूजियम के अंदर पांच एनएफटी का कलेक्शन रखा जाएगा, जिसमें बड़े-बड़े आर्टिस्ट को इनवाइट किया जा रहा है Binance की तरफ से ये एनएफटी कलेक्शन बनाने के लिए। टाइटल रहेगा your token is kept for the Hermitage, Hermitage. तो दोस्तों यहाँ पर जो इसका टाइटल दिया जाएगा वो ये दिया जाएगा कि आपके टोकन हर्मिटेज में रखे गए हैं। The collection comprises a total of five NFT with a copy of each NFT remaining at the museum. यहाँ पर पांच एनएफटी कलेक्शन के बारे में ये काम कर रहे हैं, जिसमें से हर एक एनएफटी की एक कॉपी इस म्यूजियम में, हर्मिटेज म्यूजियम में रखी जाएगी। These include digital reproduction of the Madonna and the Child. Madonna and the Child के बारे में आपने सुना ही होगा। यहाँ पर इसका रिप्रोडक्शन यहाँ पर किया जाएगा by Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci जो कि एक बहुत ही फेमस आर्टिस्ट हैं दुनिया के, इनके द्वारा यहाँ पर किया जाएगा। Judith by Giorgione, Lilac Bush by Vincent van Gogh, composition VT by Vasily Kandinsky and Corner of the Garden at Montaigne by Claude Monet. तो दोस्तों इतना फेमस एनएफटी कलेक्शन यहाँ पर इस म्यूजियम में रखा जाएगा। कुल मिलाकर यहाँ पर यह कह सकते हैं आप, शुरुआत हो चुकी है एनएफटी कलेक्शन की म्यूजियम में जाने के लिए। उसके बाद बहुत सारे दूसरे म्यूजियम्स में भी एनएफटी कलेक्शंस को रखा जा सकता है। और दोस्तों इस तरह से एनएफटी का जो मार्केट कैप है वो ज़बरदस्त उछाल मार सकता है। इस तरह की जो चीज़ें हैं वो मार्केट में बहुत प्रमोशन लेकर आती हैं। दूसरा दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि Square Jack Dorsey plans to build decentralised bitcoin exchange. Square Jack Dorsey के बारे में आपको पता ही होगा, ट्विटर के सीईओ हैं, बहुत ही फेमस। इन्होंने थोड़े दिन पहले यहाँ पर अपनी एक सबसे पहले जो ट्विटर की ट्वीट थी वो बहुत ही बड़े अमाउंट में सेल कर दी थी एज एन एनएफटी।
और दोस्तों यहाँ पर अब ये बिटकॉइन में डिसेंट्रलाइज बिटकॉइन एक्सचेंज लॉन्च करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत बड़ा स्टेप है। यानी दोस्तों इंडस्ट्री लीडर जैसे फेसबुक के ओनर, जैसे यहाँ पर ट्विटर के ओनर और दूसरे बहुत सारे जो एंटरप्रेन्योर हैं वो लगातार crypto currencies की तरफ आ रहे हैं और ख़ासतौर से एनएफटी एंड डेफी मार्केट में अपना एक ज़बरदस्त इंटरेस्ट शो कर रहे हैं। Share of total transaction volume by transaction size of DeFi crypto currencies activity, यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्राफ आपके लिए तैयार किया गया है। डेफी मार्केट किस तरह से बढ़ रहा है क्वार्टर थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी से लेकर क्वार्टर टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक। क्वार्टर थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी वन में यहाँ पर आप देख सकते हैं लार्ज इंस्टीट्यूशंस जो हैं सबसे बड़ा रोल प्ले करते हैं किसी भी मार्केट में। और यहाँ पर आप देखेंगे जो लार्ज इंस्टीट्यूशंस हैं क्वार्टर थ्री में सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी में इतना कम यहाँ पर उनका परसेंटेज था डेफी मार्केट में, ट्वेंटी ट्वेंटी में और बढ़ा, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में और बढ़ा और ट्वेंटी ट्वेंटी वन के क्वार्टर टू में ये बहुत बड़ा अमाउंट हो चुका है। इस तरह से लार्ज इंस्टीट्यूशंस डेफी डेफी मार्केट में एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल निभा रहे हैं और इनका ग्राफ अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरह से जा रहा है जो कि अपने आप में बहुत ही यूनिक ग्राफ बन रहा है। और दोस्तों इस तरह से यही कारण है कि डेफी इंडस्ट्री बहुत ही तेज़ी के साथ ग्रो हो रही है और यहाँ पर डेफी जो कॉइन है उनके प्राइस भी काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों इंपॉर्टेंट अपडेट है हैकर्स के लिए। Cardano foundation offers up to ten thousand dollar in rewards for hackers who find ADA vulnerabilities. तो दोस्तों अगर आप हैकर्स हैं तो आपको करना क्या है, एडीए जो है उसकी वल्नरेबिलिटीज फाइंड करनी है और इसके बदले आपको कार्डानो दे सकता है टेन थाउजेंड डॉलर तक one time prize. Ripple files motion to expose XRP holding of SEC employees, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है। The court has reportedly given the US SEC until third September to respond to Ripple motion to compel the authority to provide data on its employees' XRP holding. Ripple has filed a motion to compel the United States Securities and Exchange Commission to disclose its internal cryptocurrency trading policy as part of the ongoing legal battle with the securities regulator. James Feehan, an attorney closing following up closely following up the SEC case against Ripple, shared a new motion document seeking to bring clarity to whether the SEC permitted its own employees to trade XRP, which as per the regulator allegations is an unregistered securities. तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट ये है, क्यूबा एक नया country will recognise and regulate crypto currencies. दोस्तों एल साल्वाडोर के बाद अब क्यूबा दूसरा कंट्री बन जाएगा रिकॉग्नाइज एंड रेगुलेट करने वाला crypto currencies को। इसके अलावा क्यूबा गवर्नमेंट ने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है कि वो crypto currencies को वहाँ पर रेगुलेट करेगा, अलाउ करेगा। इसके अलावा एल साल्वाडोर 200 एटीएम एस्टेब्लिश करने की यहाँ पर लाइन में है और इसके साथ साथ ही यहाँ पर लीगल टेंडर घोषित किया जा चुका है ऑलरेडी बिटकॉइन को। और दोस्तों 7 सितंबर को ऑफिशियली एल साल्वाडोर में बिटकॉइन जो है लीगल टेंडर स्टार्ट हो जाएगा एज पर द रूल्स. और दोस्तों ये बहुत ही बड़ा स्टेप है, कहीं ना कहीं शुरुआत है कि कंट्रीज आर अडोप्टिंग बिटकॉइन की एल सल्वाडोर के बाद क्यूबा, क्यूबा के बाद बहुत सारी दूसरी कंट्रीज आगे लाइन में हैं जो कि बिटकॉइन और इसके साथ साथ दूसरी crypto currencies को एक्सेप्ट करने वाली हैं एज अ लीगल टेंडर। हाल फिलहाल में बहुत ही बड़ी कंपनी की तरफ से अपडेट आ रहा है, Microsoft granted US patent for crypto token service. Crypto token service के लिए माइक्रोसॉफ्ट को एक्सेस मिल गया है यूएस से, जो कि बहुत ही बड़ी अपने आप में बात है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस समय पर जो बिटकॉइन का ग्राफ चल रहा है पिछले कुछ दिनों से, वो 2013 का जो ग्राफ था उसे फॉलो कर रहे हैं। अगर दोस्तों 2013 का ग्राफ यहाँ पर फॉलो होता है बिटकॉइन में तो इसका प्राइस बहुत आगे जा सकता है। इसके अलावा मैं आपके लिए एक ग्राफ लेकर आया हूँ। ये ग्राफ जो बनाया गया था वो 2019 में बनाया गया था और तब से अब तक इसमें कोई भी चेंज नहीं हुआ है। लेकिन कहते हैं ना दोस्तों, मैथमेटिक्स जो है वो एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है और इसी ग्राफ के अकॉर्डिंग बिल्कुल बिटकॉइन यहाँ पर जा रहा है आगे बढ़ते हुए। यहाँ से अगर, अगर आप देखेंगे 2014 से 2021 तक और इसके अकॉर्डिंग अगर इस ग्राफ के अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो 2022 तक बिटकॉइन का जो प्राइस है वो 145,000 को क्रॉस कर जाएगा और 2021 तक बिटकॉइन का जो प्राइस है वो लगभग 70 के डॉलर तक जाएगा। अभी बिटकॉइन का प्राइस 50 के डॉलर के आसपास यहाँ पर चल रहा है। अगर ऐसा होता है तो दोस्तों बहुत सारे crypto करेंसी जो हैं जिनका प्राइस बेहद बढ़ जाएगा आने वाले समय में। और दोस्तों इस तरह से crypto currencies मुख्य धारा में जैसा कि ऐड होती जा रही है दुनिया में और ज़्यादा मुख्य धारा में ऐड हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अगर ये भी देखेंगे पिछले चार सालों का 2018 में बिटकॉइन ने जो इन्वेस्टर्स को दिया था प्रॉफिट वो 268% का दिया था, 2019 में 188% का दिया था, 2020 में 116% का दिया था, लेकिन 2021 में अभी तक इन्वेस्टर्स को जो बिटकॉइन ने प्रॉफिट दिया है वो सिर्फ 6% का दिया है। अगर यही पैटर्न फॉलो होता है तो उसके अकॉर्डिंग भी जो बिटकॉइन का प्राइस है 2021 के एंड तक लगभग 75 डॉलर के से लेकर 80 के डॉलर तक जाएगा। तो दोस्तों अगर हम इस पैटर्न के बारे में बात करें तब भी बिटकॉइन का प्राइस दिसंबर 2021 तक अच्छा खासा बढ़ने वाला है और हम इस ग्राफ के बारे में बात करें तब भी बिटकॉइन का प्राइस 2021 तक अच्छा खासा बढ़ने वाला है। कुल मिलाकर दोस्तों बिटकॉइन का प्राइस 2021 तक 70 टू 80 के डॉलर के बीच में जाने की उम्मीद है और 2022 के मिड तक 140 के 140,000 डॉलर को क्रॉस कर लेने की उम्मीद है। यानी दोस्तों अगर ऐसा होता है तो आपको अल्ट कॉइन्स में अच्छा खासा उछाल देखने को मिल सकता है बिटकॉइन के साथ साथ। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको डेली बेसिस पर बिटकॉइन में एक बड़ा अमाउंट अर्न करना है, जैसे two thousand dollar, three thousand dollar, four thousand dollar daily basis पर अर्न करना है, या इसके अलावा दोस्तों आपको six thousand dollar daily basis पर अर्न करना है, यहाँ पर स्क्रीनशॉट प्रूफ आपके सामने है। और दोस्तों इवन यहाँ पर कुछ लोग तो eight thousand dollar daily basis तक भी पहुँच सके हैं, लगभग यहाँ पर 6 लाख रुपए के आसपास होते हैं। अगर eight thousand one hundred eighty eight dollar के बारे में बात करूँ तो एक दिन की कमाई 6 लाख रुपए के आसपास। ये कमाई कैसे पॉसिबल है इतनी बड़ी? बहुत सारे स्क्रीनशॉट हैं आप देख रहे हैं। इसके अलावा भी मेरे पास हंड्रेड ऑफ स्क्रीनशॉट पड़े हैं। ये सारे के सारे स्क्रीनशॉट्स मेरे फॉलोअर्स के हैं जिन्होंने मैंने इस सिस्टम के बारे में लगभग एक दो महीने बाद पहले बताना शुरू किया था।
दोस्तों एक दो महीने में ये हंड्रेड डॉलर से शुरू करके एक बहुत ही ज़बरदस्त अर्निंग तक यहाँ पर पहुँच चुके हैं। ये कैसे हुआ है? ये Binance auto trading से पॉसिबल हुआ है, जो कि बाइनेंस की एक बिल्कुल नई टेक्नोलॉजी है क्रिप्टो इंडस्ट्री में। दोस्तों मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, क्रिप्टो इंडस्ट्री में कोई भी नई टेक्नोलॉजी आती है तो उसे अपनाइए, जल्दी से अपनाइए, क्योंकि आपको वो लॉन्ग टर्म में बहुत बड़ा प्रॉफिट देने वाली है। इसी तरह से दोस्तों Binance auto trading की ये फैसिलिटी आपको एक ज़बरदस्त प्रॉफिट दे सकती है आने वाले कुछ महीनों के अंदर, और जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ेगा वैसे वैसे यहाँ पर जो इनकम पोटेंशियल है वो कम होती जाएगी। इस समय पर यहाँ पर इनकम पोटेंशियल बहुत बड़ी है। तो दोस्तों अगर आपको इस तरह की अर्निंग करनी है डेली बेसिस पर क्रिप्टो इंडस्ट्री में, तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने Telegram Channel का लिंक दिया है। Telegram Channel को ज्वाइन करें और वहाँ पर लेटेस्ट मैसेज आपको मिलेगा sign up with Binance auto trading, और एक लिंक भी मिलेगा वहाँ पर। उस लिंक पर क्लिक करके Signup कर लीजिएगा Binance auto trading के लिए। और इसके अलावा उसकी वहीं पर आपको ऊपर की तरफ एक वीडियो मिलेगी जिसमें पूरी डिटेल्स दी गई है कि Binance auto trading को एक्टिवेट कैसे करना है, ये काम कैसे करेगा। वो वीडियो देखने के बाद इसे एक्टिवेट कर लें। एक्टिवेट करेंगे तो हम भी आपको एक्टिवेट करने के बाद कॉन्टैक्ट करेंगे कि कैसे यहाँ से एक बड़ी इनकम आप जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके अलावा वजीरएक्स और Binance का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। इन दोनों एक्सचेंज पर Signup कर लें, आपको बहुत काम आने वाला है, खासतौर से वजीरएक्स पर तो जरूर Signup कर लें। और दोस्तों जो Telegram Channel का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो ज्वाइन करें, वहाँ पर जो लेटेस्ट मैसेज है sign up with Binance auto trading, उसके साथ Signup करने के बाद एक्टिवेट जरूर कर लें। बहुत ही बड़ा इनकम यहाँ पर आप जनरेट कर सकते हैं आने वाले एक साल तक, तो यहाँ पर एक ज़बरदस्त इनकम आपको मिलता ही रहेगा। करोड़ों कमाने का मौका है यहाँ पर आपके पास ईजिली बिना किसी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट के जस्ट हंड्रेड डॉलर से शुरू करके एक बड़ा अमाउंट यहाँ पर आप अर्न कर सकते हैं। Thank you दोस्तों, ऑल the very best. Channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करें लेटेस्ट crypto updates पाते रहने के लिए। Thank you.